हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Sujata Chauhan और आप सभी का अपनी टीचिंग क्लासेस में स्वागत करती हूं। अब तक मैंने आपको तीन टेंसेस कराए हैं, simple present tense, simple past tense तथा सिंपल फ्यूचर टेंस, और उम्मीद करती हूं कि ये तीनों ही टेंस आपको बड़ी अच्छी तरह से समझ भी आ गए होंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं फोर्थ टेंस की ओर, जिसका नाम है present perfect tense. Present perfect tense का प्रयोग अभी-अभी वर्तमान में पूरी हुई किसी घटना का वर्णन करने के लिए किया जाता है और ऐसे sentences has, have plus V three यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म की सहायता से बनाए जाते हैं। He, she, it singular pronoun के साथ हैज तथा I, we, you, they plural जितने भी प्रोनाउंस हैं उन सभी के साथ हैव का प्रयोग किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, वह अपना काम समाप्त कर चुका, he has just finished his work. मैंने अभी अभी चाय ली, I have just taken tea. इस टेंस के हिंदी वाक्य आमतौर पर चुका है, चुके हैं, चुकी हैं, या है, ये है, या ये है पर समाप्त होते हैं। और कुछ कीवर्ड्स बता देती हूँ जिसको देखते ही आप समझ जाएंगे कि यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज होगा। तो ये कीवर्ड्स हैं never, ever, yet, already, just, now and so far. तो चलिए अब बात करते हैं इस टेंस को कहाँ यूज किया जाता है। कोई घटना कई साल पहले घटित हो चुकी है, लेकिन आप उस घटना से भावनात्मक रूप से अभी भी जुड़े हुए हैं, मतलब उस घटना की यादें आपके दिमाग में अभी भी तरोताज़ा हैं, तो आप इस घटना को इसी टेंस में बताएंगे। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए आपने कई साल पहले, दस साल पहले आपने ताजमहल देखा और कोई आपसे आज पूछता है कि क्या आपने ताजमहल देखा, have you seen the Taj Mahal, तो आप कहेंगे yes I have seen the Taj. और ये यहाँ पर आपने इसलिए कहा क्योंकि आप आज भी ताजमहल के दृश्य को अपने दिमाग में जीवित पाते हैं, आप उसकी, उसकी यादों से अभी भी भावनात्मक रूप से जुड़े हुए हैं। आप अभी भी ताजमहल जो कई साल पहले आपने देखा, आज भी उसकी यादें आपके दिमाग में तरोताज़ा हैं। नेक्स्ट है, इस टेंस का प्रयोग अधिकतर टाइम पीरियड के बीच में किया जाता है। यदि टाइम पीरियड समाप्त हो गया है, अर्थात टाइम पीरियड की समाप्ति के पश्चात आप सिंपल पास्ट टेंस का यूज करेंगे, ना कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का। टाइम पीरियड से मेरा अभिप्राय है जैसे morning, afternoon, evening, today, tonight, this month, week etcetera. Example दे देती हूँ ताकि आपको टाइम पीरियड क्लियर हो जाए। जैसे क्या आज आपने अंग्रेजी का पीरियड अटेंड किया, have you attended English period today.
लेकिन यदि यही वाक्य कोई दिन समाप्त होने पर आपसे पूछता है तो वो पूछेगा did you attend English period today क्योंकि किसी क्रिया का जिक्र टाइम पीरियड के बाद किया जाए तो वो क्रिया सिंपल पास्ट टेंस में बनेगी, जैसे कि उपर्युक्त वाक्य में हुआ। ऐसा ही एक और सेंटेंस देखते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। यदि सुबह का पीरियड जारी है और अर्थात दोपहर के 12 बजे तक आपसे कोई पूछता है कि क्या तुमने आज सुबह चाय पी, तो वो कहेगा have you taken tea in the morning. लेकिन यही वाक्य यदि वह दोपहर के 12 बजे के बाद आपसे पूछता है तो उसे कहना चाहिए did you take tea in the morning. अब बात करेंगे इसी टेंस के नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की। तो इस टेंस के negative sentences has, have, not plus verb की थर्ड फॉर्म के साथ बनाए जाते हैं। For example, he has not done his homework. और इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए हैज, हैव को सब्जेक्ट से पहले अर्थात वाक्य के शुरू में लगाया जाता है। Have you seen the Taj, have you taken tea. अब बात करते हैं होमवर्क की। तो आज आपको कुछ वाक्य दूंगी इसी टेंस के और आपको इन्हें ट्रांसलेट करना है। तो फर्स्ट सेंटेंस है, मोहन ने खाना खा लिया है। सेकंड, राधा खाना बना चुकी है, मैंने अभी चाय नहीं पी है। फोर्थ, अब वर्षा थम चुकी है। फिफ्थ, क्या तुमने ताजमहल देखा है? सिक्स्थ, मैं थक चुका हूँ। सेवेंथ, सारी फसल को ओलों ने नष्ट कर दिया है। क्या मजदूरों ने वृक्ष काट दिया है? बूढ़ा व्यक्ति अपने दुखों को भूल चुका है। चोरों ने इस मकान में शरण नहीं ली है। माली पौधों को पानी दे चुका है। तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लग रही है और टेंसेज आपको अच्छे से समझ भी आ रही हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को इसी तरह से लाइक और शेयर करते रहें। आप सभी का धन्यवाद।